जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। दोस्तों देखिए, अभी इस वीडियो को मैं बना रहा हूँ बारह बजकर चालीस मिनट पर ये समय हो रहा है और ये चूँकि नोटिफिकेशन थोड़ा सा लंबा भी है, बनाते बनाते काफ़ी समय बीत जाएगा, लेकिन मैं आपको इन शॉर्ट सारी चीज़ें बता देना चाहता हूँ कि इस नोटिफिकेशन में क्या-क्या बातें कही गई हैं और आपको किस बातों का ध्यान रखना है। पहली चीज़ें तो इस नोटिफिकेशन पे आते हैं आप लोग, तो इस नोटिफिकेशन में जो भी चर्चाएँ हुई हैं आपके काउंसलिंग को लेकर, है ना, ये ध्यान रखिएगा, ये काउंसलिंग को लेकर चर्चाएँ हुई हैं। कब से होगा काउंसलिंग, ये एक अपने आप में बड़ा चीज़ है। तो 25 दिसंबर का इंतजार कीजिए आप लोग, है ना, 25 दिसंबर तक जो है काउंसलिंग होने की संभावनाएं हैं यहाँ पे। दूसरी चीज़ यहाँ पे आपको बता दें कि काउंसलिंग के दौरान यहाँ पे बोला गया है कि आपका जो भी डॉक्यूमेंट है, चाहे वो शैक्षणिक हो, प्रशैक्षणिक हो, है ना, इन प्रमाण पत्रों की जांच भी होगी। जांच तो होगी ही होगी, असफल होने पर उनकी पात्रता और परीक्षा फल दोनों ही स्वतः रद्द कर दी जाएगी। किस स्थिति में? अगर उनके पास वो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नहीं है जो डॉक्यूमेंट आप लोगों ने अपलोड किया था फॉर्म भरते समय, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो अब ये तो एक जानकारी। दूसरी देखिए, मोटा मोटी मैं एक चीज़ों को बता के इसको अपलोड कर रहा हूँ और कल इस पे डिटेल वीडियो बनाऊंगा मैं, है ना, चूंकि इसमें कट ऑफ का भी बात किया गया है और इसमें कै, कैसे आपका जो है फाइनल कट ऑफ बनेगा, है ना, कि फाइनल कट ऑफ क्या बनेगा वो आपको इसमें बताया गया है, उन सब के ऊपर भी डिस्कस करेंगे। दूसरा चीज़ है कि जब भी आप लोग यहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट्स को डाउनलोड करेंगे, क्या हुआ है कि आप लोगों ने फॉर्म भरते समय अपलोड किया है जो जो डॉक्यूमेंट, उसको अब करना है डाउनलोड, है ना। तो ये है एक कार्य यहाँ पे। जैसे ही डाउनलोड कीजिएगा उस पर एक नया वाटरमार्क आएगा जो रजिस्ट्रेशन नंबर के सहित होगा और वाटरमार्क अंकित रहेगा, जो कि पहले से वाटरमार्क जो था ना उससे भिन्न होगा, यानी कि नया वाटरमार्क होगा। तो ये दूसरा अपडेट है। तीसरा अपडेट यहाँ पर ये दिया गया है, इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखिएगा, काउंसलिंग करवाने में आपको इन सभी डाउनलोड किए हुए वाटरमार्क का डॉक्यूमेंट है उसका एक फोल्डर बना के ले जाना है। दूसरा चीज़ जो कि आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है उसका भी एक अपना फोल्डर रखे रहिएगा भाई, वो खो मत दीजिएगा, उसको लेके भी जाना साथ में, उसी से आपका जो है क्या होगा, मैचिंग किया जाएगा। ठीक है, अब ये चीज़ें हो गई। यहाँ पे वाटरमार्क होगा, प्रशासनिक विभाग के द्वारा ये आपको ये सूचना दिया जाएगा। अगर किसी स्थिति में, जैसे कि पिछली बार क्या हुआ था ना कि आ, बहुत सारे लोगों का फोटो ब्लर आया था, मतलब आ, जो डॉक्यूमेंट अपलोड किए थे, या कटा हुआ फोटो आया हुआ था, है ना, पूरा क्लियर फोटो नहीं था उनका जो पीडीएफ था, है ना, ऐसा भी था, तो उनको मौका दिया गया था कि आप लोग फिर से अपलोड कीजिए और डाउनलोड कीजिएगा तो तुरंत उस पर वाटर मार्क आ जा रहा था और वही वाटर मार्क वाला लेके आपको जाना है। लेकिन इस बार वो व्यवस्था नहीं है, है ना। अगर ऐसा व्यवस्था दिक्कत हुआ ज़्यादा छात्रों को, तो यहाँ पे जो है ये बोल रहा है कि व्यवस्था प्रशासनिक विभाग की अनुशंसा पर अभ्यर्थियों को दी जाएगी, नहीं तो नहीं। ये प्रशासनिक विभाग सूचना जो है यहाँ पे अपडेट करेगा।
एक और अपडेट है यहाँ पर, जो दिव्यांग कैटेगरी के छात्र हैं उनको यहाँ पर जो है आईजीआईएमएस और एम्स में जो है कराई गई जो दिव्यांगता का आपका गुणागुण आधार पर जो आपका सर्टिफिकेशन है वो आपको लेके जाना होगा। तो ये जो सभी दिव्यांग अभ्यर्थियों को दिव्यांगता की जांच अनिवार्य रूप से सक्षम मेडिकल कॉलेजेस जैसे कि आईजीआईएमएस, एम्स में कराई जाएंगी और ये वे दिव्यांगता का लाभ लिए बिना ही गुणागुण के आधार पर ही वो क्यों नहीं सफल घोषित हो जाते हो। ऐसी स्थिति में मान लीजिए सफल भी हो गए पर उनके पास दिव्यांगता प्रमाण पत्र सही से नहीं है तो वहां पे बाहर हो सकते हैं। ये बातें यहाँ पे लिखी गई है, ठीक। तो ये चीज हो गया। जांच के क्रम में अगर पाया गया कि दिव्यांगता का दावा सही नहीं है तो आपको यहाँ पे कानूनी कार्रवाई भी हो सकती है। एक अपडेट दिया गया है दोस्तों यहाँ पे कट ऑफ के ऊपर। अब ये कट ऑफ देखिए, मैंने लिखा है थंबनेल पे Qualifying Cut Off क्या है। Qualifying Cut Off वो कट ऑफ होता है जिसमें कि आपको अर्हतांक, मतलब ये डिसाइड कौन किया है, जो आयोग है वो डिसाइड करके दिया है कि अगर आप जनरल कैटेगरी में, अब देखिएगा यहाँ पे वन टू फाइव में आप बात करेंगे पीआरटी में, तो यहाँ पे डेढ़ सौ नंबर पे है आपका प्राप्तांक, है ना, कितना मार्क्स आया है इसमें। और सिक्स टू ट्वेल्थ में जितना क्लास है उसमें कितना है, एक सौ बीस नंबर पे। तो उसी के आधार पे देखिएगा तो जो लोग वन टू फाइव में है यहाँ पे बोल रहा है कि सामान्य वर्ग के लिए फोर्टी परसेंट है, तो इसका फोर्टी परसेंट क्या हो जाएगा, तो साठ नंबर कम से कम आपका आना चाहिए, ठीक। ये न्यूनतम मार्क्स है, न्यूनतम मार्क्स है, तो ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। और अगर इतना है, आया है आपका, तो इसमें इसका मतलब कि आपका सिलेक्शन होगा। मैंने सुबह आपको एक इसका कट ऑफ वीडियो बनाया था, उसमें बहुत सारे लोगों के कमेंट आते हैं कि सर आप अस्सी से सीधे सत्तर कम लिख दिए हैं यहाँ पे कट ऑफ, है ना, एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो बोले हैं। बहुत सारे उल्टे सीधे भी कमेंट आ रहे थे। लेकिन अब देखिए यहाँ पे सामान्य वर्ग का छात्र का लिए यहाँ पे Qualifying Cut Off forty percent रख दिया गया है, तो यहाँ पे एक सौ पचास का फोर्टी परसेंट यानी कि साठ नंबर क्वालिफाइंग है। अब इसमें ये देखा जाएगा कि कितना कट ऑफ जा सकता है, तो मैक्सिमम दस उठा लीजिए तो सत्तर के आसपास का कट ऑफ जा सकता है इसमें वन टू फाइव। लेकिन यहाँ पे सिक्स टू ट्वेल्थ में जितने क्लासेज हैं उसमें Qualifying Cut Off देखिएगा फोर्टी परसेंट पे जनरल का, तो यहाँ पे कितना हो गया, तो अड़तालीस नंबर। अब समझ लीजिए ये Qualifying Cut Off. बाकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होगा ये तो मैंने बताया ही आप लोगों को, आगे भी बताऊंगा अभी, है ना। लेकिन ये सारे जो है Qualifying Cut Off की बात की गई है सिर्फ। यहाँ पे आप लोग जिस कैटेगरी से हैं उस कैटेगरी का यहाँ पे कैलकुलेट करके देख लीजिएगा कि कितना मार्क्स चाहिए। ये एस सी एस टी और महिलाओं के लिए बत्तीस परसेंट है न्यूनतम अर्हता। ये न्यूनतम अर्हता का Qualifying Cut Off है। इसके ऊपर बहुत सारी बातें की गई हैं, ठीक। एक बात यहाँ पे है, एक बात यहाँ पे है और एक बात यहाँ पे भी है, ठीक है। तो ये दो तीन चीजें इसके ऊपर बात की गई है कट ऑफ के ऊपर देखिएगा तो।
ठीक है, ये सब कुछ मैं कल डिस्कस करूंगा, इस ये क्या चीज़ें हैं मैं समझाने का कोशिश करूंगा, है ना, एक अच्छे वीडियो से अपडेट करूंगा। टाई ब्रेकर के बारे में बता दिया गया यहाँ पे आपको कि मैंने जैसा कि बोला ना आपको कि वन टू फाइव में क्या है कि बोला गया था, एक नोटिफिकेशन जारी किया गया था, उसमें बोला गया था प्राप्तांक को छोड़कर अर्थात शेष 120 पर अब आपका जो है वो प्राप्तांक के आधार पर आयोग के द्वारा सफल अभ्यर्थियों का औपबंधिक मेधा सूची तैयार किया जाएगा। ठीक, ये ध्यान रखिएगा। परंतु भाषा के क्वालिफाइंग होने के कारण इसके प्राप्तांक छोड़े गए हैं, छोड़कर, ठीक है। उपरोक्त कुल प्राप्तांक, तो ध्यान से सुनिएगा इसको, टाई ब्रेकर का जो नियम है इसमें, है ना, उपरोक्त कुल प्राप्तांक समान होने की स्थिति में चयनित विषय के मुख्य खंड भाग तीन को, अर्थात 80 नंबर का जो प्रश्न है आपके विषय से संबंधित है, कि प्राप्तांक का उपयोग प्रथम टाई ब्रेकर के रूप में किया गया है। ठीक है, परंतु एक से पांच में तो ऐसा नहीं है, उसमें 80 नंबर का क्वेश्चन अलग से तो दिया नहीं है, उसमें तो 30 था और 120 था, ये एक सौ डेढ़ सौ नंबर यहाँ से ऐसे क्वेश्चन थे, तो ऐसा तो था नहीं वहां पे। तो कक्षा एक से पांच के अध्यापक हेतु लिखित परीक्षा का भाग तीन नहीं रहने के कारण इसके लिए कोई टाई ब्रेकर वन नहीं रहेगा। ठीक है, इसमें कोई टाई ब्रेकर नहीं रहेगा। तीस नंबर तो है ही यहाँ पे, तो 120 में आपका कितना मार्क्स आया वो देखा जाएगा। अगर कोई 120 में मान लीजिए कि सौ सौ नंबर दस लड़के लेके आ गए, तो दस नंबर में किसको प्रायोरिटी मिलेगा, जिसका लैंग्वेज में यहाँ पे मार्क्स होगा अच्छा, तीस नंबर में जिसका अच्छा है। तो उसी तरह बोला गया कि टाई ब्रेकर वन के बाद भी समान अंक होने की स्थिति में द्वितीय टाई ब्रेकर की भाषा का भाग प्राप्तांक का उपयोग करके कक्षा एक से पांच के अध्यापक का चुना जाएगा। यही चीजें हैं जो पहले था, लेकिन इसमें क्या है कि इसमें भाग तीन को बना दिया गया, मतलब कि 120 प्रश्न का प्राप्तांक होगा। देखिए ध्यान सुन लीजिएगा, कुल प्राप्तांक है ना, मान लीजिए कि आपने रिटन टेस्ट दिया, कुल प्राप्तांक, परंतु भाषा के क्वालिफाई होने के कारण इसके प्राप्तांक को छोड़कर भाषा वाला सेक्शन तो हटा दिया गया, अर्थात 120 प्रश्न पे है ना, 120 के प्राप्तांक के आधार पर आयोग के द्वारा सफल अभ्यर्थियों की औपबंधिक मेधा सूची तैयार की जाएगी। ठीक, 120 पे तैयार होगा। उपरोक्त कुल प्राप्तांक समान होने की वजह से, अगर इसमें मान लीजिए कि 10 लड़कों का आ गया एक सौ पाँच, एक सौ पाँच या सौ सौ आ गया, ठीक है, तो अब उसमें किसको वरीयता दी जाएगी, तो उसमें जो है देखा जाएगा समान स्थिति में चयनित विषय, जो आपने विषय सेलेक्ट किया है, मुख्य खंड जो तीन है जहां पे, अर्थात 80 नंबर वाला प्रश्न के प्राप्तांक का उपयोग करके प्रथम टाई ब्रेकर के रूप में किया गया है। यानी कि 80 नंबर पे जो है यहां पर क्या किया गया है, आपका टाई ब्रेकर देखा जाएगा। ठीक, परंतु एक से पांच में ये नहीं होगा। ठीक, ये ध्यान रखिएगा।
अब आते हैं यहाँ पर आगे, मतलब इस चीज़ को समझ गए होंगे आप लोग, मैं इसके और भी डिटेल से बताऊंगा चीज़ों को। टाई ब्रेकर वन के बाद समान अंक होने के बाद ये जो है इसका तो बता दिया मैंने, तो ये टाई ब्रेकर के बारे में बात हो रही है। परंतु अन्य कक्षाओं के अध्यापकों के लिए भाषा का भाग में गैर हिंदी अभ्यर्थियों के लिए पाठ्यक्रम के अनुसार अलग से प्रश्न नहीं करने के कारण सभी के लिए समान अवसर यानी कि लेवल प्लेइंग फील्ड प्रदान करने हेतु बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक, जो कि एक नियमावली है यहाँ पर, है ना, 2023 वाला नियमावली के कंडिका उपकंडिका पाँच में न्यूनतम अर्हतांक नियत करने के विवेकाधिकार का उपयोग करते हुए विज्ञापन संख्या कंडिका छः जो चयन प्रक्रिया है उसके अनुसार यहाँ पे न्यूनतम अर्हतांक के आवश्यकता अनुसार शिथिल करने का प्रावधान के तहत भाषा के भाग में न्यूनतम अर्हतांक शून्य घोषित किया गया है। तो ये नियम के अनुसार किया गया है कि ये नियमावली ही कहती है कि ऐसा कुछ हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। और भाषा भाग के प्राप्तांक को टाई ब्रेकर टू के रूप में नहीं रखा गया है इस बार। तो जैसा कि अभी कुछ दिन पहले नोटिफिकेशन भी दिया गया था, तो वही जो बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि खेल के बीच में नियम बदला गया था, तो ऐसा ये नियम पहले से था, इनका कहना है। टाई ब्रेकर थ्री और फोर के रूप में क्रमशः उनका उम्र सीमा अभ्यर्थियों का और देवनागरी लिपि में वर्णमाला के अनुसार नाम का वरीयता दिया जाएगा। तो ये तो मैंने आपको पहले भी बताया हुआ था। अच्छा, अब आगे जो है कुछ महत्वपूर्ण निर्देश दिए गए हैं, कुछ जो केसेस चल रहे थे जिसके चलते जो N I O S D El Ed वाले छात्र हैं, है ना, यहाँ पे देखिएगा तो N I O S D El Ed वाले छात्र, अब आपका जो बताया गया कि जो रिजल्ट आएगा इनको बाहर रखा जाएगा, मतलब कि जो भी एन आई ओ एस से डी एल एड के अठारह महीने का मान्यता समाप्त किया गया है, इसलिए इनको बाहर रखा जाएगा। अब यहाँ पे कुछ नियमानुसार यहाँ पे एन सी टी की गाइडलाइंस को भी शिक्षा विभाग का निर्णय अंतिम रखा रखा जाने के बाद कहा गया है। तो किस बात पे, तो जैसे कि जो नियमावली है 2023 वाली, उसकी कंडिका दो में उपकंडिका यहाँ पर सोलह के तहत यह प्रावधानित है कि शिक्षक प्रशिक्षण के किसी भी उपाधि मान्यता बिंदु पर अथवा किसी भी विशेष समतुल्यता के बिंदु पर किसी प्रकार का विवाद होता है तो एनसीटीई इसको निर्णय अंतिम समझेगा। ठीक, ये बात है, यहाँ पे इसकी बातें लिख दी गई हैं और ये संसूचित है आपके नियमावली 2023 में, ये बातें भी लिखी गई हैं। फिर भी यदि इनमें से संबंधित किसी अन्य मामले पे जो सर्वोच्च न्यायालय हमारे अथवा सक्षम न्यायालय है जो, या अन्यथा आदेश पारित होता है तो उसको फलाफल परीक्षा फल में प्रभावित समझा जाएगा, इस बात का जिक्र कर दिया गया। तो ये बहुत सारी बातें इसमें लिखी गई है। तो अभी इन शॉर्ट मैंने आपको ये सारा डिटेल बता दिया कि क्या-क्या चीज़ें हैं इसमें, लेकिन इसके ऊपर मैं एक और वीडियो बनाऊंगा, एक नहीं दो वीडियो बनेंगे इस पे, और दो नहीं तीन वीडियो का है। कट ऑफ का भी है यहाँ पे, मेरिट का भी है आपका यहाँ पे, जो कि टाई ब्रेकर की बात की गई है, और एन आई ओ एस के बारे में बात की गई है, और सबसे इंपॉर्टेंट कि आपका डॉक्यूमेंट्स, डॉक्यूमेंट्स के ऊपर भी बात होगी। तो दो तीन वीडियो कल बनेंगे इसके ऊपर, इंतज़ार कीजिएगा। अभी के लिए इतना ही, जय हिंद।